एक दिन रामदास गांव के बाजार से लौट रहा था, तब उसे एक असहाय नेवला दिखाई दिया जिसे वो घर ले आया। उसकी पत्नी डर गई थी कि नेवला उसके बच्चे को चोट ना पहुंचा दे। एक दिन रामदास अपने खेत गया था। सावित्री भी किसी काम से बाहर गई थी। उनका बेटा गहरी नींद में सो रहा था। नेवला पालने के पास बैठकर उसकी रखवाली कर रहा था। थोड़ी देर में नेवले ने सावित्री को आते देखा। मालकिन का स्वागत करने के लिए वह दौड़कर दरवाजे पर जा पहुंचा। सावित्री नेवले के खून से सने मुंह को देखकर चकित रह गई। उसे शंका हुई कि नेवले ने उसके बेटे को मार डाला। वह गुस्से से पागल हो गई। उसने बरामदे में पड़ा हुआ डंडा उठाया और जोर से नेवले को मारा। वो दौड़ती हुई अंदर कमरे में गई। महेश को सुरक्षित देखकर बड़ी खुशी हुई। उसकी नजर मरे हुए सांप पर पड़ी। उसे अपनी गलती समझते देर नहीं लगी। बाहर आकर देखा तो नेवला मर चुका था। वह विलाप करने लगी। जिस विश्वासपात्र नेवले ने उसके बेटे की जान बचाई थी, उसी को उसने मार डाला था। उसे अपार दुख हुआ, मगर अब पश्चाताप करने से कोई फायदा नहीं।